छत्तीसगढ़ की तमाम बड़ी खबरों के साथ मैं हूँ लीना। आइए देखते हैं आज की सुर्खियाँ। दुर्ग में हुई कांग्रेस कार्यकारिणी की बैठक, सत्ता और संगठन के बीच तालमेल की दी गई नसीहत। झीरम घटना की नया जांच आयोग बना सकती है सरकार, सीएम ने दिए संकेत। और किडनैपर से बंधक को छुड़ाने गई पुलिस के हाथ लगे सटोरिये। अब देखते हैं खबर विस्तार से। छत्तीसगढ़ में इस बार प्रदेश कांग्रेस कार्यकारिणी की बैठक राजधानी के बजाय दुर्ग के राजीव भवन में आयोजित की गई। इस बैठक में प्रदेश प्रभारी पीएल पुनिया ने सत्ता और संगठन के बीच तालमेल बिठाकर चलने की नसीहत दी।
पीएल पुनिया ने कहा कि विधायक अपने क्षेत्र में संगठन के नेताओं के साथ तालमेल रखें। उन्होंने स्पष्ट कहा कि पिछली बार कुछ विधायकों की टिकट इसीलिए कटी थी क्योंकि उनका जिलाध्यक्षों के साथ तालमेल ठीक नहीं था। वहीं कुछ जिलाध्यक्षों को इसलिए हटाया गया क्योंकि उनके विधायकों के साथ मतभेद थे। दरअसल इस बैठक में कोरबा और कटघोरा के कांग्रेस पदाधिकारियों ने अपनी हो रही उपेक्षा को लेकर बात रखी थी। ऐसी ही शिकायतें अन्य जिलों से भी आई, जिसको लेकर पीएल पुनिया ने यह बात कही। पुनिया ने कहा कि वे हर महीने आएंगे और संगठन के कामकाज की समीक्षा करेंगे।
2023 के लिए संगठन आज अगर मजबूत है तो मजबूत दे रहे हैं, कर रहे हैं, सदस्यता अभियान के माध्यम से या बूथ को मजबूत करने के माध्यम से, वो सभी मिलके इलेक्शन में ही तो काम आता है। इसलिए ये समझिए कि 2023 की तैयारी है।
पीएल पुनिया ने कहा कि सदस्यता अभियान हमारा राष्ट्रीय कार्यक्रम है जो 31 मार्च 2022 तक चलेगा। सदस्यता बुक जिलाध्यक्षों के माध्यम से जारी की जाएगी। उन्होंने कहा कि ब्लॉक से लेकर राष्ट्रीय अध्यक्ष तक का चुनाव सदस्यता अभियान के बाद ही होगा। उन्होंने 14 नवंबर से महंगाई के खिलाफ शुरू हो रहे जन जागरण अभियान को पूरी गंभीरता के साथ चलाने के निर्देश भी दिए। उन्होंने कहा कि 2023 में होने वाले चुनाव में भी छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की सरकार बनेगी। इस बैठक के बाद सीएम bhupesh baghel ने कहा कि पार्टी के सभी पदाधिकारी अनुशासन का पूरा ध्यान रखें, क्योंकि अनुशासनहीनता होने पर मरकाम डंडा चलाने के लिए बैठे हैं। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार के अड़ंगे के बाद भी हमारी सरकार धान खरीद रही है। किसान न्याय योजना से किसानों को हम नौ हजार रुपये प्रति एकड़ की सहायता देते रहेंगे। गोधन योजना से वर्मी कंपोस्ट तैयार हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ में भाजपा मुद्दा विहीन है। वह यहां पर सांप्रदायिकता और धर्मांतरण के झूठे मुद्दे पर माहौल खराब करने में लगी है। इस मौके पर यह भी कहा गया कि जिलों की तर्ज पर प्रदेश के सभी ब्लॉक में भी राजीव भवन बनाए जाएंगे। इसके लिए जमीन का चिन्हांकन करें। बैठक में अनेक महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा हुई और सदस्यता अभियान को जोर शोर से चलाने का निर्देश भी दिया गया।
झीरम घाटी हमले की जांच के लिए छत्तीसगढ़ सरकार नया न्यायिक जांच आयोग बना सकती है। मुख्यमंत्री bhupesh baghel ने इसके लिए संकेत दिए हैं। उन्होंने कहा है कि आयोग ने समय बढ़ाने का आग्रह किया था, रिपोर्ट अधूरी हो सकती है, इस पर विचार कर जल्द ही फैसला लिया जाएगा।
मीडिया से चर्चा में मुख्यमंत्री bhupesh baghel ने कहा कि आयोग का कार्यकाल पूरा हो चुका था। उन्होंने बताया कि रिपोर्ट अभी अधूरी है, ऐसे में उस पर विचार कर निर्णय लिया जाएगा। मुख्यमंत्री ने कहा, बहुत जल्दी ही इसका फैसला हो जाएगा।
मतलब आयोग गठन राज्य सरकार करेगी, और क्या वो रिपोर्ट को केंद्र सरकार को भेजने की बात कर रहे हैं नेता प्रतिपक्ष? तो हमको मीडिया के माध्यम से पता चलना चाहिए। ये कहते हैं नेता प्रतिपक्ष। यदि आयोग गठन राज्य सरकार की है और आयोग का कार्यकाल समाप्त हो गया तो वैसे वो रिपोर्ट अधूरा है। खुद आयोग के सचिव लिख के दे रहे हैं कि अभी और समय बढ़ाया जाना चाहिए, राज्य सरकार ने नहीं बढ़ाया तो उनका कार्यकाल समाप्त हो गया, इसका मतलब जो रिपोर्ट सौंपेंगे वैसे अधूरा है।
गौरतलब है कि कांग्रेस की ओर से झीरम घाटी कांड की जांच के लिए नए आयोग की मांग उठी थी। इसी के संदर्भ में बघेल ने यह बात कही।
दुर्ग पुलिस ने मंगलवार रात एक बंधक युवक को छुड़ाने के लिए तालपुरी इलाके में छापेमारी की, लेकिन वहां उन्हें करोड़ों का सट्टा और उनके खाईवाल हाथ लग गए। पुलिस ने मौके से बंधक को तो छुड़ाया ही, साथ ही जिले का सबसे बड़ा सट्टा भी पकड़ लिया।
पुलिस ने इस मामले का खुलासा करते हुए बताया कि यह जिले का अब तक का सबसे बड़ा सट्टा गिरोह हो सकता है। इसके तार बड़े बड़े शहरों से जुड़े हैं। इसके लिए पुलिस आरोपियों से पूछताछ कर रही है। इसके साथ ही पुलिस उन 12 बैंक अकाउंट की छानबीन भी कर रही है, जिसमें आरोपियों ने अब तक चार करोड़ से अधिक का लेन देन किया है। एसएसपी बीएन मीणा ने बताया कि अरुण मिश्रा नाम के व्यक्ति ने भिलाई नगर थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई थी कि उसके भाई हिमांशु मिश्रा को कुछ लोगों ने किडनैप कर लिया है। वे लोग उसे तालपुरी में फ्लैट नंबर 308 में बंधक बनाकर रखे हुए हैं। इतना ही नहीं, उन लोगों ने उसके भाई को छोड़ने के एवज में दो लाख रुपए की मांग की थी। इतना ही नहीं, उन लोगों ने उसके भाई को छोड़ने के एवज में दो लाख रुपए की मांग की है। इसके बाद CSP Durg Jitendra Kumar Yadav civil team, cyber team और थाना भिलाई नगर की संयुक्त टीम को लेकर मौके पर पहुंचे और छापामारी की। इस दौरान उन्होंने वहां से बंधक हिमांशु मिश्रा को तो छुड़ाया ही, साथ ही यह भी पाया कि आरोपी मैनाक दत्ता और अयाज खान अपार्टमेंट में अपेक्स सॉल्यूशन कंपनी का संचालन करने की आड़ में क्रिकेट सट्टा भी चला रहे थे। पुलिस ने इनके पास से 35 नग मोबाइल, दो नग लैपटॉप, एक कंप्यूटर सेट, वाईफाई राउटर, अलग अलग बैंकों के पासबुक व एटीएम कार्ड सहित चार करोड़ से अधिक के लेन देन के हिसाब को जब्त किया है। पुलिस ने क्रिकेट सट्टा का संचालन करने में शामिल 12 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है। इस मामले में अभी एक आरोपी फरार है, जिसकी तलाश की जा रही है।
भिलाई नगर थाने में अरुण मिश्रा के द्वारा, प्रार्थी अरुण मिश्रा के द्वारा एक शिकायत की गई, जिसमें उसने बताया कि उसके भाई को कुछ लोगों ने बंधक बना के रखा है और वो लोग जो बंधक बनाए हैं वो लोग कुछ अवैध गतिविधियों में संलिप्त हैं। इस सूचना पर से सीएसपी जितेंद्र के द्वारा टीम बनाकर वहां पर रेड की कार्रवाई की गई और उस वहां पर न केवल उसका भाई को जो बंधक बना रखे थे उन उसका भाई वहां से मिला, बल्कि एक दूसरा सेटअप वहाँ पे पता चला कि ये सब लोग एक सट्टे का एक ऑनलाइन सट्टे का एक सेटअप बना रखे हैं।
वहाँ पर हमको पैंतीस मोबाइल, दो लैपटॉप, एक कंप्यूटर, वाईफाई और विभिन्न बैंकों की पासबुकें पुलिस को मिली और अभी तक की जानकारी के अनुसार लगभग चार करोड़ के आसपास का लेन देन उनके खात जो कंप्यूटर वगैरह में हमको पता चला है, जो विभिन्न समय के साथ में उन्होंने किया होगा। ये जो बारह आरोपी जो अभी जुआ की कार्रवाई में, जुआ सट्टे की कार्रवाई में हमने पकड़ा है, तो ये रिक्की पारेख द्वारा इनको इस काम में लगाया गया है और वो अभी फरार है। उसके पकड़े जाने पर और बातें कि ये कैसे, किसके लिए रिक्की पारेख ये करता है या अपना ही उसका सेटअप है, ये पता चलेगा। लेकिन ये काफ़ी बड़ा लेवल पर इनका सेटअप था और इसको पुलिस ने एक अच्छी सूचना के आधार पर पकड़ने में कामयाबी मिली।
भिलाई के सेक्टर नाइन फुटबॉल स्टेडियम के लोकार्पण के अवसर पर पहुँचे मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने फुटबॉल को शानदार किक मारते हुए लोगों का दिल जीत लिया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री फुटबॉल खिलाड़ियों से भी मिले। उन्होंने कहा कि भिलाई में खेलों की शानदार अधोसंरचना हमने तैयार की है। बीते तीन सालों में अनेक खेल स्टेडियम का लोकार्पण हमने किया है। इससे निश्चित रूप से हमारे खिलाड़ियों को बहुत सुविधा मिल रही है। छत्तीसगढ़ के जगदलपुर की रहने वाली एक्ट्रेस पायल पाणीग्राही अक्षय कुमार और रणवीर सिंह की नई फिल्म सूर्यवंशी में नजर आ रही है। पायल ने दोनों दिग्गजों के साथ स्क्रीन शेयर की है। इस फिल्म के एक सीन में पायल मीडिया कर्मी की भूमिका में है। अक्षय कुमार, रणवीर सिंह और रोहित शेट्टी ने भी पायल के काम को काफी सराहा है। करीब दो साल पहले पायल ने इंडस्ट्री में अपनी शुरुआत एक इलेक्ट्रॉनिक्स की एड फिल्म के साथ की थी। इसके बाद उन्होंने साउथ की कई फिल्मों में काम किया। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। बने रहिए db live के साथ। नमस्कार।